आप सभी का अनअकैडमी के platform में बहुत बहुत स्वागत है। आइए विद्यार्थियों, आज हम जो है एक नई रियासत पढ़ने वाले हैं। पिछली रियासत में हमने भोपाल रियासत के बारे में बात की थी, पिछले सेशन में हमने भोपाल रियासत के बारे में बात की थी और आज हम होलकर रियासत लेकर आए हैं आप सभी के लिए। उम्मीद करता हूं विद्यार्थियों आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी साकुशल होंगे और अपनी तैयारी को एक नया दिशा देने के लिए तैयार हो जाइए। हम आज जो है होलकर रियासत पर पढ़ होलकर रियासत पढ़ने वाले हैं। चलिए विद्यार्थियों, आज हम बात करते हैं कि अनअकैडमी के द्वारा आप सभी को विशेष ऑफर्स यहाँ पर दिए जा रहे हैं, उन पर हम आज यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। पहले सबसे पहले यदि हम बात करते हैं तो अनअकैडमी के द्वारा आप सभी को यहाँ पर विशेष ऑफर के रूप में 20% का ऑफ दिया जा रहा है विद्यार्थियों, और यह ऑफर जो है कुछ लिमिटेड समय के लिए लगभग 21 तारीख तक यह वैलिड है। साथ ही आप मेरा कोड S10 का प्रयोग कर सकते हैं। S10 का प्रयोग कर आप सभी जो है Subscription ले सकते हैं और अपनी तैयारी को एक नई दिशा दे सकते हैं। आइए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं MPPSC टारगेटेड बैच लाया गया है अनअकैडमी के द्वारा, जो आप यहां परचेज कर सकते हैं। यहां पर रैपिड रिवीजन बैच आपको देखने मिलेगा। चलिए हम आज के विषय को प्रारंभ करते हैं और आज जो है नई रियासत पढ़ने वाले हैं हम होलकर रियासत को। पिछली क्लास में हमने भोपाल रियासत की यहाँ पर बात की थी। यह सारी रियासतें जो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू दोनों के लिए महत्वपूर्ण हैं, उस पर हम बात करने वाले हैं विगत छह सेशन में। तो आज दूसरा सेशन है जिस पे हम होलकर रियासत पढ़ेंगे। चलिए विद्यार्थियों इसके साथ ही स्टार्ट करते हैं होलकर रियासत। होलकर रियासत में किन किन टॉपिकों को हम पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे यहाँ पे परिचय कि भोपाल आपकी होलकर रियासत अस्तित्व में कब आई, कैसे यहाँ पर कौन कौन महत्वपूर्ण शासक थे उनके बारे में पढ़ेंगे। फिर यहाँ पर स्थापत्य कला के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। चलिए तो इस क्लास को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले परिचय की बात हम यहाँ पर कर लेते हैं। परिचय में सबसे पहले यदि हम बात करते हैं तो होलकर रियासत में यदि हम चर्चा करते हैं कि बेटा वास्तव में होलकर रियासत अस्तित्व में कब आई, तो उस पर समझने के लिए हमको कुछ ऐतिहासिक चीज़ें समझनी होंगी कि उस समय पर मराठाओं का मराठा साम्राज्य जो है साम्राज्य का विस्तार होता जा रहा था, साम्राज्य विस्तार हो रहा था। उसी दौरान मध्य प्रदेश में एक युद्ध होता है, अमझेरा का युद्ध। याद रखिएगा, यहाँ पर एक युद्ध होने वाला है, अमझेरा का युद्ध। अमझेरा के युद्ध के पश्चात, अमझेरा के युद्ध के पश्चात मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र पर, याद रखिएगा, मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र पर मराठाओं का अधिकार हो चुका था। याद रखिएगा, मालवा पर किसका अधिकार हो चुका था? मराठाओं का अधिकार हो चुका था। पेशवा बाजीराव द्वितीय के शासनकाल की यह बात चल रही है। तो पेशवा बाजीराव जो है उनके समय पर, पेशवा बाजीराव प्रथम के समय यहाँ पर हम देखते हैं मालवा पर अधिकार हो चुका है होलकर वंश के शासकों, अर्थात अमझेरा युद्ध के पश्चात मालवा पर अधिकार हो चुका है। अब यहाँ पर कुछ बात समझ लेते हैं कि होलकर वास्तव में जो है, वास्तव में होलकर जो है मराठाओं के शासक हुआ करते थे मालवा पर। साथ ही यदि हम बात करते हैं होलकर वंश जो है वह होल गांव के निवासी थे। याद रखिएगा, कहाँ के निवासी थे? होल गांव के निवासी हुआ करते थे, इसलिए इन्हें होलकर कहा जाता है। वास्तव में मूल इनकी जाति की यदि हम बात करते हैं तो यह चरवाहा जाति के थे। तो विद्यार्थियों याद रखिएगा, ये चरवाहा जाति के थे। अब जब अमझेरा युद्ध, अमझेरा युद्ध हुआ, अमझेरा युद्ध के पश्चात मालवा पर अधिकार हो चुका है मराठाओं का। तो अब मालवा में, मालवा में दो वंशों को वास्तव में, वास्तव में दो वंशों को मराठाओं द्वारा जो है अधिकृत किया जाएगा, चौथ और सरदेशमुख कर वसूलने के लिए। तो याद रखिएगा, अब होगा ये कि यहाँ पर आपका इंदौर वाला जो क्षेत्र है, इंदौर क्षेत्र, साथ ही यदि हम बात करते हैं उज्जैन क्षेत्र, उज्जैन। अब यदि हम बात करें कि इंदौर में होलकरों को स्थापित करने वाले हैं, होलकर स्थापित होंगे कहाँ? इंदौर में। वास्तव में होलकरों में मल्हार राव होलकर को, मल्हार राव होलकर जी को, को आपका वही चौथ और सरदेशमुख कर वसूलने के लिए नियुक्त किया गया मराठाओं के द्वारा। वहीं उज्जैन की यदि हम बात करते हैं तो राणोजी सिंधे, राणोजी सिंधे को जो है, याद रखिएगा, राणोजी सिंधे या सिंधिया बोल सकते हैं आप, तो राणोजी सिंधे को जो है यहाँ पर स्थापित किया, अर्थात उज्जैन में स्थापित किया गया सिंधे वंश, या फिर हम इसे ही सिंधिया वंश कह सकते हैं।
शिंदे वंश जो है वो स्थापित कहाँ हो चुका है? वह स्थापित हो गया है उज्जैन में। तो प्रारंभ में सिंधियाओं की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? उज्जैन हुआ करती थी। वहीं होलकरों की राजधानी कहाँ हुई? इंदौर हुई। वास्तव में होलकरों को इंदौर में और यहाँ पर राणोजी शिंदे जो हैं इनको कहाँ पर? आपके उज्जैन में चौथ और सरदेशमुख कर वसूलने के लिए यहाँ पर स्थापित किया गया। वास्तव में थोड़ा सा अब यहाँ हम बात कर लेते हैं मल्हार राव होलकर जी की। तो मल्हार राव होलकर जी वास्तव में पेशवा की सेवा में, याद रखिएगा, पेशवा की सेवा में ये 1721 में जो है इनकी सेवा में आते हैं। शुरुआत में ये पागा के अधिकारी बनाए जाते हैं, बाद में जाकर जो है इनको 1733-34 के दौरान, याद रखिएगा 1733-34 के दौरान ही इनको आपका चौथ और सरदेशमुख, चौथ और सरदेशमुख दो कर वसूलने के लिए इनको यहाँ पर नियुक्त किया गया। तो याद रखिएगा 1733-34 में चौथ और सरदेशमुख कर वसूलने के लिए मल्हार राव होलकर जी को यहाँ पर नियुक्त किया गया था। तो ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे अमझेरा युद्ध के बाद हमने बात की, अमझेरा युद्ध के पश्चात हमने देखा कि होलकरों को इंदौर में और उज्जैन में जो है सिंधियाओं को नियुक्त किया गया है कर वसूली के लिए। तो याद रखिएगा मराठाओं के अधीन ही दो वंश स्थापित होने वाले हैं पेशवा बाजीराव प्रथम के दौरान, शासनकाल के दौरान। अब अगली बात यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर अभी बात की कि होलकर जो थे होलगांव के निवासी थे पुणे के निकट, इसलिए इनको कालांतर में होलकर कहा जाने लगा। अब इनके प्रमुख शासक हम पढ़ लेते हैं कि प्रमुख शासक कौन-कौन हुए, तो इन पर हम बात करेंगे, साथ ही यहाँ समझेंगे कि इन्होंने होलकर या फिर आपके इंदौर के क्षेत्र में कैसा विकास कार्य कराया, साथ ही इन्होंने किस प्रकार से शासन व्यवस्था चलाई है, इन सभी पर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। आइए विद्यार्थियों आज आगे समझते हैं सबसे पहले मल्हार राव होलकर प्रथम के बारे में। तो मल्हार राव होलकर हमने अभी समझा कि चौथ और सरदेशमुख कर वसूलने के लिए 1733 और 34 में इनकी नियुक्ति की गई थी। साथ ही इन्होंने इंदौर को अपना राजधानी बनाया। राजधानी बनाने के पश्चात इन्होंने यहाँ पर कुछ निर्माण कार्य भी करवाए जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले इंदौर का जो राजवाड़ा है वो राजवाड़ा का निर्माण मल्हार राव होलकर ने ही कराया।
राजवाड़ा के अलावा राजमहल का निर्माण करवाया था और एक मल्हारगंज का निर्माण भी इन्होंने यहाँ पर कराया। चलिए, तो हमने अभी यहाँ देखा कि इनके निर्माण कार्य महत्वपूर्ण देख लेते हैं। मल्हारगंज जो है इसकी स्थापना कराई है इन्होंने, मल्हारगंज बसाया, साथ ही राजमहल का निर्माण कराया और राजवाड़ा, इंदौर का राजवाड़ा का निर्माण भी इन्होंने ही करवाया था। अब यदि हम बात करते हैं कहाँ के निवासी थे, तो अभी हमने बात की कि पुणे के निकट, पुणे के निकट, पुणे के निकट जो है आपके होल गांव के निवासी हुआ करते थे, होल ग्राम के निवासी हुआ करते थे, इसलिए इन्हें होलकर कहा गया। इनके पिता का नाम था खांडू जी, याद रखिएगा इनके पिता का नाम था खांडू जी। अब आगे बात कर लेते हैं विद्यार्थियों। चलिए, आप सभी के जो भी प्रश्न होते हैं वो है मुझे आप मैसेज भी कर सकते हैं, साथ ही आप कमेंट के माध्यम से सुझाव और जो भी प्रश्न हैं वह भी पूछ सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आप सभी को सेशंस पसंद आ रहे होंगे और आगे हम सेशंस जो है कंटिन्यू इस पर करने वाले हैं। कल कुछ कमेंट्स आए थे मुझे कि क्या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी मध्य प्रदेश में हम देखेंगे, तो बिल्कुल विद्यार्थियों, हम जैसे ही ये कंप्लीट होता है तो दो तीन जो टॉपिक है वो हम फिर लेकर आने वाले हैं। सबसे पहले हम छह रियासत पढ़ेंगे, साथ ही हम जो है प्रमुख राजवंश मध्य प्रदेश के उन सभी पर चर्चा करेंगे। फिर उसके पश्चात हम जो है मध्य प्रदेश में स्वाधीनता आंदोलन, जिसमें बुंदेला विद्रोह, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, साथ ही मध्य प्रदेश में आपका भारत छोड़ो आंदोलन, झंडा सत्याग्रह, इन सभी पर भी चर्चा करेंगे। इसके बाद हम जो है मध्य प्रदेश के प्रमुख व्यक्तित्व पर भी एक लेक्चर लेकर आने वाले हैं, जिसमें प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी और साथ ही टॉपिक आपका प्रीलिम्स में ही लिखा हुआ है मध्य प्रदेश के प्रमुख व्यक्तित्व, इस पर हम बात करेंगे आगे विद्यार्थियों। आगे बात कर लेते हैं बेटा, आगे हम पढ़ते हैं। एक और चीज़ समझ लीजिएगा कि इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी। बार बार मुझे प्रश्न पूछे जा रहे हैं कि सर इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी। तो विद्यार्थियों बेटा ये बात याद रखिए, इसकी पीडीएफ आपको अभियान टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाली है। तो याद रखिएगा, अभियान टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आपको सारे लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, आगे समझते हैं कि अब मल्हार राव होलकर के पुत्र कौन थे, साथ ही इनके उत्तराधिकारी कौन हुए, उन पर बात करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी हम समझ सकते हैं कि आगे शासक कौन बने, किस प्रकार से होलकर राजवंश शासन करने वाले हैं। चलिए तो आगे बात कर लेते हैं कि आपके मल्हार राव होलकर के दो पुत्र थे। पहले हैं खांडेराव होलकर, खांडेराव होलकर प्रथम जो है इनके पुत्र हुए। दूसरे हैं तुकोजीराव होलकर प्रथम। वास्तव में तुकोजीराव होलकर प्रथम को मल्हार राव होलकर ने गोद लिया था। अर्थात तुकोजी राव होलकर जो हैं वह दत्तक पुत्र हुआ करते थे मल्हार राव होलकर के। तो याद रखिएगा विद्यार्थियों, दत्तक पुत्र कौन हुए? तुकोजी राव होलकर हुए। इनके पुत्र थे खांडेराव होलकर। खांडेराव होलकर जी का विवाह होता है अहिल्याबाई होलकर से। याद रखिएगा इनका विवाह किससे हुआ था? अहिल्याबाई होलकर से इनका विवाह हुआ था, जिनसे उन्हें एक पुत्र की प्राप्ति हुई माल्हेराव होलकर। तो याद रखिएगा खांडेराव होलकर के पुत्र हुए माल्हेराव होलकर और उनका विवाह हुआ था अहिल्याबाई होलकर से। मल्हार राव होलकर आपके खांडेराव होलकर जी को युद्ध के लिए भेजते हैं, एक अभियान पर भेजते हैं, अभियान पर भेजते हैं। इस अभियान का नाम था कुंभेरा अभियान, ठीक है। तो कुंभेरा अभियान में, कुंभेरा अभियान में खांडेराव होलकर जाते हैं। इस अभियान में ही इनकी मृत्यु हो जाती, अर्थात इनका देहांत हो जाता है। इनका देहांत जो है किस पर हो गया है? आपका कुंभेरा अभियान में खांडेराव होलकर जी का देहांत हो चुका है। अब इनके देहांत के पश्चात अब शासक कौन बनेगा, प्रश्न चिन्ह यह था। तो प्रथम शासक तो हमने पढ़ लिया कि प्रथम शासक कौन हुए, मल्हार राव होलकर हुए। अब कुंभेरा अभियान में खांडेराव होलकर का देहांत हो चुका है। अब इनके उत्तराधिकारी अर्थात माल्हे मल्हार राव के उत्तराधिकारी चुने जाने वाले हैं माल्हेराव होलकर। तो याद रखिएगा अब अगले शासक बनने वाले हैं माल्हेराव होलकर। वास्तव में जब माल्हेराव होलकर शासक बने तो यह नाबालिग थे, तो इनके प्रमुख संरक्षिका अर्थात यहाँ पर शासन व्यवस्था वास्तविक शक्तियां जो है अहिल्याबाई होलकर के हाथों पर आ गई। लेकिन कुछ समय बाद आकस्मिक रूप से माल्हेराव होलकर जी का देहांत हो जाता है। अब माल्हेराव होलकर के देहांत के पश्चात अब शासिका अहिल्याबाई होलकर बनेंगी। यह पेशवाओं से परमिशन मांगेंगी कि ये क्या शासक बन सकती हैं, और अहिल्याबाई होलकर को पेशवा परमिशन दे देते हैं शासक बनने की। अर्थात अब अगली शासिका अर्थात तृतीय नंबर पर शासिका कौन बनने वाली हैं? अहिल्याबाई होलकर। जब अहिल्याबाई होलकर शासन कर रही थीं तो अहिल्याबाई होलकर ने अपने शासनकाल के दौरान तुकोजी राव होलकर को सेनापति के पद पर नियुक्त किया था। तो याद रखिएगा सेनापति के पद पर कौन आने वाला है? तुकाजी तुकोजी राव होलकर आएंगे अहिल्याबाई होलकर के शासनकाल के समय पर, ठीक है। अच्छा, इवन जान लीजिए विद्यार्थियों, होलकर रियासत में देखा जाए तो स्वर्णिम युग जो कहा जाता है, होलकर वंश का स्वर्णिम युग कहा जाता है अहिल्याबाई होलकर के शासनकाल को।
साथ ही तुकोजी राव को ये क्या बनाने वाली हैं? शासिका शासिका तो अहिल्याबाई होलकर हैं, लेकिन यहाँ पे सेनापति किसको बनाने वाली हैं? तुकोजी राव होलकर को। जैसे ही अहिल्याबाई होलकर जी का देहांत हुआ, उसके पश्चात तुकोजी राव होलकर शासक बनने वाले हैं। मतलब चौथे नंबर पर शासक कौन बनेंगे? तुकोजी राव होलकर बनने वाले हैं। इनकी स्वामी भक्ति जो है अहिल्याबाई के प्रति भी थी, साथ ही यदि बात करें मल्हार राव होलकर के प्रति भी थी। उस समय पर भी जब मल्हार राव होलकर शासक हुआ करते थे, तुकोजी राव होलकर प्रमुख पदों पर उस समय पर भी रहे थे और सेनापति के समय पर बने अहिल्याबाई होलकर के प्रति के शासनकाल पर ही बने हैं। अब अगले बात कर लेते हैं हम इसके पश्चात। तो पहले नंबर पर शासक है मल्हार राव होलकर, फिर माल्हे राव होलकर, फिर अहिल्याबाई होलकर, फिर तुकोजी राव होलकर शासक बनने वाले हैं। तो हमने देखा कि यहाँ पर अहिल्याबाई के शासनकाल के पहले जो है मल्हार राव होलकर कुछ समय के लिए शासक बने, लेकिन कुछ समय पश्चात इनका देहांत हो गया। अब अगली शासिका बन चुकी हैं अहिल्याबाई होलकर। अहिल्याबाई होलकर जब शासिका बनी तो इन्होंने जो है वास्तव में देखा जाए बहुत कुछ परिवर्तन होलकर रियासतों पर किए थे। थोड़ी सी यहाँ पर हम चर्चा कर लेते हैं कि इनका जन्म कहाँ हुआ, इनके पिता का नाम क्या था, इनकी थोड़ी पृष्ठभूमि समझ लेते हैं। तो अहिल्याबाई होलकर जी का जो है जन्म हुआ था महाराष्ट्र के चौड़ी ग्राम में। तो याद रखिएगा इनका जन्म कहाँ हुआ है विद्यार्थियों, इनका जन्म हुआ है महाराष्ट्र के चौड़ी ग्राम में इनका जन्म हुआ है। साथ ही इनके पिताजी का नाम था मानको जी शिंदे। तो मानको जी शिंदे की पुत्री अहिल्याबाई होलकर जो हैं उनका विवाह होने वाला है खांडेराव होलकर जी से। ठीक है, अब सबसे पहले यह शासिका बनने के पश्चात ये जो है तुकोजीराव होलकर को अपना सेनापति बनवाई बनाएंगी। साथ ही यह अब राजधानी इंदौर से परिवर्तित करने वाली हैं। तो अब इनकी राजधानी परिवर्तित होगी इंदौर से महेश्वर। याद रखिएगा। तो इन्होंने महेश्वर को अपनी राजधानी बनाया। पहले राजधानी इंदौर हुआ करती थी, इंदौर के बाद राजधानी महेश्वर बनी। अब विद्यार्थियों आगे बात कर लेते हैं कि इन्होंने राजधानी तो बना लिया, साथ ही कपड़े के लिए यानी टेक्सटाइल के लिए अर्थात वस्त्र के लिए, वस्त्र के लिए जो है इन्होंने याद रखिएगा वस्त्र के लिए इन्होंने महेश्वरों महेश्वर को उत्कृष्ट बना दिया। आज वर्तमान पर जो हम देखते हैं, जो हम चीज़ जानते हैं कि महेश्वरी साड़ी वर्तमान पर बहुत प्रसिद्ध है, विश्व प्रसिद्ध है। उसका पूरा श्रेय जो है अहिल्याबाई होलकर को ही जाता है, क्योंकि इन्होंने महेश्वर को टेक्सटाइल के लिए बहुत उत्कृष्ट बनाया था उनके शासनकाल के दौरान।
अब अगली बात कर लेते हैं, अहिल्याबाई होलकर जी ने संपूर्ण भारत में निर्माण कार्य कराए थे। इवन इनकी यदि हम बात करें तो इन्होंने मध्य प्रदेश नहीं वरन संपूर्ण भारत जितने भी तीर्थ स्थल की हम बात करते हैं सभी पर निर्माण कार्य कराए थे अहिल्याबाई होलकर ने। अर्थात पूरे भारत में वास्तुकला अर्थात देखा जाए स्थापत्य कला में इनका विशेष योगदान था। सबसे पहले इनके कुछ निर्माण कार्य की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं विद्यार्थियों कि क्या निर्माण कार्य अहिल्याबाई होलकर जी ने इनके शासनकाल के समय करवाए थे। सबसे पहले इन्होंने जो है काशी विश्वनाथ मंदिर जो वर्तमान वाराणसी में है, इसका जो वर्तमान स्वरूप आप देखते हैं, इसके वर्तमान स्वरूप का निर्माण अहिल्याबाई होलकर ने ही कराया था। तो याद रखिएगा, आपके काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी का निर्माण वर्तमान स्वरूप के निर्माण जो है किसने कराया था? अहिल्याबाई होलकर ने। साथ ही दूसरी यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि इन्होंने एक मणिकर्णिका घाट जो है बनारस में बनवाया था। तो बनारस में मणिकर्णिका घाट का निर्माण कराया है। साथ ही दूसरी बात करते हैं सोमनाथ मंदिर, गुजरात के सोमनाथ मंदिर का जीर्ण उद्धार भी इन्होंने ही कराया था, तो इसका जीर्णोद्धार भी ये कराने वाली हैं। साथ ही यदि हम बात करते हैं महत्वपूर्ण कि ममलेश्वर मंदिर जो आप ओमकारेश्वर में देखते हैं, ओमकारेश्वर के ममलेश्वर मंदिर का निर्माण भी अहिल्याबाई होलकर ने ही कराया था। साथ ही अगली बात करते हैं कि इन्होंने अष्टपदी मंदिर जो कि गया जी में है, इसका निर्माण भी इन्होंने ही कराया था। साथ ही इन्होंने बहुत सारे तीर्थ स्थलों पर धर्मशालाएं बनवाई, यात्रियों को रुकने के लिए सुव्यवस्थित यहाँ पर व्यवस्थाएं करवाई थीं, धर्मशालाओं का निर्माण कराया था। तो इन्होंने धर्मशालाएं हरिद्वार, द्वारिका, बद्रीनाथ आदि स्थानों पर इन्होंने धर्मशालाओं का निर्माण भी करवाया था। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं कि अहिल्याबाई होलकर जी के पश्चात, अहिल्याबाई होलकर के पश्चात अब अगली शासिका बनने वाले हैं, शासक बनने वाले हैं तुकोजी राव होलकर प्रथम। तुकोजी राव होलकर थोड़ा सा महत्वाकांक्षी थे, साथ ही इन्होंने दूरदर्शिता का ना सोचते हुए सिंधियाओं से एक युद्ध मोल लिया। उस समय पर सिंधिया वंश के शासक हुआ करते थे महादजी सिंधे। महादजी सिंधे से और इनके मध्य एक युद्ध लड़ा गया जिसे लखेरी का युद्ध कहा जाता है। इस लखेरी के युद्ध में इनकी पराजय हुई। पराजय के पश्चात कुछ समय पश्चात ही इनका देहांत हो जाता है। अच्छा, लखेरी का जब युद्ध हुआ सिंधिया और होलकर के मध्य, अब इसमें विजित तो हुए थे, विजयी कौन हुए, यहाँ पर जीते कौन थे?
विजय प्राप्त हुई महाजी शिंदे को। याद रखिएगा विद्यार्थियों, बेटा याद रखिएगा कि यहाँ पर महाजी शिंदे जो हैं इनकी विजय हुई है, लेकिन उसके बाद भी अपनी विजय के बाद भी इससे शोक दिवस के रूप में घोषित किया था। याद रखिएगा कि इन्होंने जो है महाजी शिंदे जो है इन्होंने शोक दिवस के रूप में घोषित किया था किसको, इनकी विजय को ही। तो याद रखिएगा लखेरी का युद्ध जो है तुकोजीराव होलकर और साथ ही महाजी शिंदे के मध्य लड़ा गया था, जिसमें महाजी शिंदे जो है विजयी हुए थे और इन्होंने इसे शोक दिवस कहा था। तुकोजीराव होलकर का जब देहांत हुआ उसके पश्चात इनके पुत्र को शासक बनाया गया, अर्थात काशीराव होलकर को। लेकिन कुछ समय पश्चात काशीराव होलकर का भी देहांत हो जाता है। लगभग एक दो साल, लगभग डेढ़ साल के आसपास यह शासन कर पाते हैं और इनका देहांत हो जाता है। इनके देहांत के पश्चात यशवंत राव होलकर, याद रखिएगा यशवंत राव होलकर जो है अब अगले शासक बनेंगे। तो यशवंत राव होलकर अब अगले शासक बन चुके हैं यहाँ पर। साथ ही यदि हम बात करते हैं कि इस समय पर दिल्ली पर शासन चल रहा था शाह आलम का, शाह आलम का शासन चल रहा था दिल्ली पर। उसी समय पर जो है यशवंत राव होलकर जी ने आपके दिल्ली के सम्राट शाह आलम की सहायता की। बहुत चीज़ों में सहायता और मित्रता अच्छे होने के कारण इन्होंने इनको एक उपाधि दी जिसका नाम था महाराजाधिराज महाराजाधिराज राज राजेश्वर अलीजा बहादुर की इनको उपाधि से इन्होंने विभूषित किया। तो याद रखिएगा इनकी उपाधि कौन सी थी, महाराजाधिराज राज राजेश्वर अलीजा बहादुर की उपाधि थी और इस उपाधि से इन्हें विभूषित किया था दिल्ली के सम्राट शाह आलम ने। शाह आलम जो थे उस समय पर तत्कालीन शासक हुआ करते थे दिल्ली के। अब एक और बात समझ लेते हैं कि इसी दौरान इनका एक युद्ध भी होने वाला है। इनका एक युद्ध होने वाला है। पुणे के निकट एक युद्ध हुआ और इस युद्ध में इन्होंने युद्ध लड़ा था। पहला तो पेशवा, पेशवा और साथ ही सिंधियाओं की, याद रखिएगा सिंधिया की जो संयुक्त सेना थी उन संयुक्त सेना से इन्होंने युद्ध लड़ा था। और उस समय पर सिंधिया वंश के शासक हुआ करते थे दौलतराव सिंधे। तो याद रखिएगा यहाँ पर शासक कौन है, दौलतराव राव शिंदे जो है या सिंधिया, ये यहाँ पर शासक हुआ करते थे। और साथ ही पुणे के पास जो युद्ध हुआ पेशवाओं से और सिंधियाओं से इन्होंने युद्ध लड़ा, उसका एक प्रमुख कारण था, इस युद्ध का एक प्रमुख कारण था कि यशवंतराव होलकर के जो बड़े भाई थे उनकी हत्या दौलतराव शिंदे कर देते हैं, जिस कारण से यह युद्ध लड़ते हैं। और इस युद्ध में यह पेशवाओं और सिंधियाओं की संयुक्त सेना को पराजित भी करते हैं। इसके पश्चात जब सिंधिया पराजित हो जाते हैं, अर्थात दौलतराव शिंदे जो हैं वह यशवंतराव होलकर अर्थात होलकर रियासत से पराजित हो जाते हैं, दौलतराव शिंदे अपनी राजधानी परिवर्तित कर लेंगे। जब हम सिंधिया वंश पढ़ेंगे तब भी हम ये बात जानेंगे। वहां पर देखिए सारी रियासतें जो हैं एक दूसरे से लिंक है, इंटरकनेक्टेड हैं। यहाँ पर महाजी शिंदे की अभी हमने बात की थी थोड़ी देर पहले, अब हम दौलतराव शिंदे की यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो दौलतराव शिंदे जो हैं जब पराजित होंगे यशवंतराव होलकर से, तो पराजित होने के पश्चात यह अपनी राजधानी उज्जैन से ग्वालियर जो है स्थानांतरित करने वाले हैं। याद रखिएगा उज्जैन से राजधानी ग्वालियर जो है सिंधिया वंश की कौन लेकर जाएंगे? दौलतराव शिंदे, जो हम सिंधिया वंश में ही पढ़ेंगे। तो अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यशवंतराव होलकर ने पराजित किया है पुणे की सेना अर्थात पेशवाओं की सेना को, और साथ ही सिंधियाओं की सेना को इन्होंने पराजित किया। अब उस टाइम पर राजनीतिक परिवर्तन कुछ इस प्रकार हो रहा था, देखा जाए कि वहां पर हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में अब मराठाओं का शासन धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा था, संपूर्ण भारत में मराठा समाप्त होते जा रहे थे धीरे धीरे। अब मराठाओं के पश्चात जो है अंग्रेजों के अधीन सारी रियासतें आ रही थीं। तो तत्कालिक परिस्थितियों को देखते हुए, भविष्य को भांपते हुए अब 1818 में जो है अब राजघाट की संधि होगी। तो याद रखिएगा राजघाट की संधि होती है यशवंत राव होलकर और अंग्रेजों के मध्य। तो याद रखिएगा राजघाट की संधि हो गई है 1805 में, सॉरी 1805 में जो है अब संधि हो चुकी है इनकी, किससे? अंग्रेजों से संधि हो चुकी है। 1818 बोल दिया, सॉरी 1805 में यह राजघाट की संधि होने वाली है। तो राजघाट की संधि 1805 में होने वाली है। इसके बाद जो है बहुत सारी शर्तें यहाँ पर रखी जाएंगी, लेकिन यह संधि लंबे समय तक नहीं चल पाएगी, बीच में ही यह संधि ब्रेक हो जाती है। अब अगली जो संधि होगी वो 1818 में होगी, उस पर भी हम बात करेंगे, वो होने वाली है मल्हार राव होलकर तृतीय के शासनकाल पे। चलिए तो अगले तो अगले राजा पर हम चलते हैं, अगले राजा के बारे में पढ़ते हैं कि अगले शासक कौन बनने वाले हैं। तो अगले शासक बनेंगे मल्हार राव होलकर तृतीय शासक बनने वाले हैं। जिस समय यह शासक बने तो इनकी आयु मात्र चार वर्ष की थी। इनकी आयु कितनी थी? मात्र चार वर्ष की इनकी आयु हुआ करती थी। तो याद रखिएगा मल्हार राव होलकर तृतीय, मल्हार राव होलकर तृतीय। मल्हार राव होलकर जब तृतीय शासक बने तो इनकी आयु मात्र चार, चार वर्ष की हुआ करती थी। अल्प अल्पवयस्क होने के कारण अब यहाँ पर शासन व्यवस्था संभालने वाली हैं यशवंत राव होलकर की पत्नी ताराबाई। अब वास्तव जो है एक प्रकार से रीजेंट बनते हुए, याद रखिएगा, रीजेंट रीजेंट नियुक्त हुई, यानी एक प्रकार से संरक्षिका कह सकते हैं हम। तो अब मल्हार राव होलकर तृतीय जब शासक बने चार वर्ष के थे तो पहले ताराबाई रीजेंट नियुक्त की गई। वास्तविक सत्ता कौन संभाल रही थी? ताराबाई संभाल रही थी। उसी समय पर ताराबाई जी ने जो है पीएम पद पर जो है प्रमुख पद पर नियुक्त किया था तात्या जोग को। तात्या जोग को इन्होंने नियुक्त किया यहाँ पर। अच्छा, उसी समय ऐसा होता है कुछ षड्यंत्र रचे जाते हैं, बहुत सारे मंत्री साथ ही अमीर मिलकर के यहाँ पर षड्यंत्र रचते हैं। साथ ही यहाँ पर पिंडारी जो है एक षड्यंत्र रचता है गफ्फूर खान नामक, ठीक है। तो इनकी हत्या जो है वो कर देंगे गफ्फूर खान। गफ्फूर खान, गफ्फूर खान नामक पिंडारी, पिंडारी जो है इनकी हत्या कर देते हैं ताराबाई की। अब ताराबाई जी की हत्या हो चुकी है तो तात्या जोग जो है अब रीजेंट बनेंगे और उसके बाद मल्हार राव होलकर के शासनकाल में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हैं। तो इनके रीजेंट के अधीन ही रहते हुए मल्हार राव होलकर जो है क्या करने वाले हैं, शासन करने वाले हैं। लेकिन इसी समय पर इनका अंग्रेजों से एक बहुत बड़ा युद्ध होता है। इस युद्ध को महीदपुर युद्ध के नाम से जाना जाता है। तो याद रखिएगा, इनको जो है महीदपुर युद्ध होने वाला है अंग्रेज और होलकरों के मध्य, जिसमें भाग लेने वाले हैं मल्हार राव होलकर, इनके चचेरे भाई हरिराव होलकर और इनकी बहन भीमाबाई इस युद्ध में भाग लेने वाली है। जब यह युद्ध लड़ा इन्होंने तो मल्हार राव होलकर केवल 11 वर्ष के थे। याद रखिएगा, 11 वर्षीय मल्हार राव होलकर अंग्रेजों से युद्ध लड़ने वाले हैं। हरिराव होलकर जी की आयु उस समय मात्र 20 वर्ष हुआ करती थी। साथ ही भीमाबाई की आयु भी मात्र जो है 20 वर्ष की होया करती थी। अब इतनी कम आयु में तीनों बालकों, एक दो बालिक बालकों और एक बालिका जो है अब युद्ध लड़ने वाले हैं अंग्रेजों से। वास्तव में देखा जाए तो था, सर थॉमस हिस्लोप जो है अंग्रेजों की तरफ से युद्ध लड़ रहे थे। अब कहा जाता है कि यह युद्ध होलकर विजित ही होने वाले थे, लेकिन बीच युद्ध में ही एक पिंडारी ने इनको धोखा दे दिया। पहले इनकी तरफ से युद्ध लड़ रहे थे, फिर बाद में जो है इनके विरुद्ध में ही इनकी सेना को मारना शुरू कर देते हैं। तो यह युद्ध यह हारने लगते हैं। जैसे ही यह युद्ध हारने लगते हैं तब उस समय पर तात्या जोग सामने आते हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि तात्या जोग जो है वास्तव में रीजेंट नियुक्त हो चुके थे।
सत्ता जो है संभाल कौन रहे थे? तात्या जोग संभाल रहे थे। तात्या जोग मध्यस्थता करते हैं और अंग्रेजों और आपके मल्हार राव होलकर के मध्य एक संधि करवाते हैं। इस संधि को मंदसौर की संधि कहा जाता है। तो 1818 में मंदसौर की संधि जो है की गई किसके मध्य? आपके मल्हार राव होलकर तृतीय और अंग्रेज अर्थात थॉमस हिस्लोप के मध्य की गई। अब थॉमस हिस्लोप इनके मध्य संधि हो गई है। अब जो है रजवाड़े के रूप में हमेशा आज़ादी तक, अर्थ समझिएगा कि आज़ादी तक जो है अब होलकर रियासत अधीन रहने वाली है अंग्रेजों के एक रियासत के रूप में बनी रहेगी। चलिए अब आगे हम बात करते हैं हम कि जो आपके मल्हार राव होलकर हैं, इन्होंने तो मंदसौर की संधि को मंजूरी दे दी थी, इन्होंने स्वयं हस्ताक्षर किए। साथ ही हरिराव होलकर भी मान जाते हैं मंदसौर की संधि, लेकिन भीमाबाई जो हैं वो मंदसौर की संधि को स्वीकार नहीं करती हैं। साथ ही यदि हम बात करते हैं कि भीमाबाई जो है इस संधि के बाद भी अंग्रेजों से गोरिल्ला पद्धति से युद्ध लड़ रही थी। गोरिल्ला पद्धति से लगातार युद्ध लड़ा। साथ ही यह कुछ समय के लिए इंदौर छोड़ करके भी चली गई। कुछ समय कहा जाता है कि इन्होंने शिवपुरी, ग्वालियर आदि स्थानों पर निवास किया। आगे जाकर के रानी लक्ष्मीबाई, याद रखिएगा रानी लक्ष्मीबाई जो है झांसी की रानी, इन्होंने भीमाबाई होलकर से ही अठारह की क्रांति में भाग लेने के लिए प्रेरणा प्राप्त की थी। तो याद रखिएगा रानी लक्ष्मीबाई जो है, रानी लक्ष्मीबाई को प्रेरणा कहाँ से प्राप्त हुई थी अठारह सत्तावन में क्रांति करने की? तो याद रखिएगा भीमाबाई से। तो यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि रानी लक्ष्मीबाई को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेने की प्रेरणा किससे प्राप्त हुई? तो याद रखिएगा बेटा, उनको प्रेरणा प्राप्त हुई थी भीमाबाई होलकर से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगले राजा पर हम बात करते हैं, ठीक है। साथ ही एक और महत्वपूर्ण बात है कि मल्हार राव होलकर जो हैं अब अपनी राजधानी जो है महेश्वर से कहाँ लेकर चले जाएंगे? इंदौर लेकर जाएंगे। चलो तो एक बार फटाक से राजधानी देख लेते हैं कि कैसे राजधानी परिवर्तित हुई है। सबसे पहले हमने देखा है मल्हार राव होलकर के समय, मल्हार राव होलकर प्रथम की बात करते हैं। फिर इसके बाद में हमने देखा अहिल्याबाई, अहिल्याबाई होलकर। फिर इसके बाद देखा हमने मल्हार राव होलकर तृतीय। अब सबसे पहले हमने देखा था कि मल्हार राव होलकर के समय पर राजधानी कहाँ थी? इंदौर हुआ करती थी।
फिर बाद में इनके समय पर महेश्वर हो गई और फिर पुनः जो है मल्हारराव होलकर तृतीय, नाम सेम है याद रखिएगा, प्रथम और तृतीय, इनके समय फिर से कहाँ होने वाली है, अब राजधानी इंदौर होगी और यह राजधानी इंदौर 1947 आज़ादी तक रहने वाली है। याद रखिएगा, पहले सबसे पहले इंदौर, फिर अहिल्याबाई होलकर जो है महेश्वर लेके जाएंगी, महेश्वर से फिर मल्हारराव होलकर तृतीय इंदौर पुनः राजधानी ले जाने वाले हैं। चलिए अगले शासक पर हम बात कर लेते हैं। अब अगले शासक बनने वाले हैं मार्तंड राव होलकर। याद रखिएगा मार्तंड राव होलकर, लेकिन यह कुछ समय तक शासक करते हैं, शासन करते हैं। इसके बाद जो है हरिराव होलकर, याद रखिएगा हरिराव होलकर, इनको सत्ता से हटा देंगे। अब हरिराव होलकर पर हम थोड़ी देर पहले बात कर चुके हैं कि अंग्रेजों से जब महिदपुर का युद्ध लड़ा गया उस समय पर हरिराव होलकर ने प्रमुख भूमिका निभाई थी। तो हरिराव होलकर क्या करने वाले हैं, आपके मार्तंड राव होलकर को सत्ता से हटाएंगे और स्वयं सत्ता पर बैठ जाएंगे। यह यशवंतराव होलकर के भतीजे थे। तो यशवंतराव होलकर के भतीजे हरिराव होलकर अब इनको सत्ता से हटाकर स्वयं सत्ता पर बैठ जाएंगे। साथ ही इनके शासनकाल में ही यहाँ पर जो है पहला री, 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 रीजेंसी विद्यालय जो है स्थापित किया गया था। साथ ही इन्होंने हरि हरिराव होलकर जी ने जो है खांडे राव नामक एक बच्चे को गोद लिया और अपना उत्तराधिकारी भी घोषित किया। उनके शासनकाल के पश्चात जो है अगले शासक बनने वाले हैं खांडेराव होलकर द्वितीय। खांडेराव होलकर प्रथम की हम कहां पर बात कर चुके थे, याद रखिएगा मल्हारराव होलकर जो प्रथम थे उनके बेटे हुए खांडेराव होलकर प्रथम, जो अहिल्याबाई होलकर के पति हुए। चलिए अब आगे हम बात करते हैं खांडेराव होलकर ज्यादा शासन ये भी नहीं कर पाते हैं, अचानक आकस्मिक इनकी भी मृत्यु हो जाती है। अब इनकी मृत्यु के पश्चात अब अगले शासक बनने वाले हैं तुकोजीराव होलकर प्रथम, ठीक, तुकोजीराव होलकर द्वितीय। अब तुकोजीराव होलकर जो है यहाँ पर शासक बन गए हैं, तुकोजीराव होलकर द्वितीय। वास्तव जो देखा जाए इनका वास्तविक नाम हुआ करता था श्रीमंत युकाजी जसवंत होलकर, युकाजी जसवंत होलकर इनका वास्तविक नाम हुआ करता था और इनके पिता का नाम था श्रीमंत संतोजी राव होलकर। तो संतोजी राव होलकर के पुत्र अर्थात युकाजी अब अगले शासक बनने वाले हैं और यह शासन करेंगे तुकोजी राव होलकर द्वितीय के नाम पर शासन करेंगे। इनके समय पर बहुत सारे निर्माण कार्य भी करवाए गए। इन्हीं के शासनकाल में डाकघर और रेलवे निर्माण जो है वह करवाया गया। उसी समय इन्होंने क्या किया, अंग्रेजों से एक संधि की जिसके तहत जो है डेवलपमेंट के लिए इन्होंने बात की इंदौर में कि अब जो है रेल लाइन इंदौर में स्थापित की जाए और साथ ही डाकघर अर्थात तार व्यवस्था इंदौर में स्थापित की जानी चाहिए। और साथ ही यहाँ पर स्थापित करवाया इन्होंने रेल लाइन और डाकघर। साथ ही यदि बात की जाए इनके शासनकाल को ही होलकर रियासत अर्थात इंदौर को जो है औद्योगिक युग का प्रारंभ माना जाता है। तो इंदौर में औद्योगिक युग का प्रारंभ किसके शासनकाल को माना जाता है? आपके तुकोजीराव होलकर द्वितीय के शासनकाल को माना जाता है। तो इन्होंने यदि हम बात करते हैं, डाकघर स्थापित करवाया, रेल लाइन का निर्माण कराया, कैनेडियन मिशन गर्ल्स स्कूल की स्थापना भी इन्होंने कराई थी और औद्योगिक विकास के लिए प्रथम प्रयास कौन करने वाले हैं? तुकोजीराव होलकर करने वाले हैं। चलिए अगले शासनकाल, अगले शासक पर हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अब यहाँ बात करने वाले उनके देहांत के पश्चात उनके ज्येष्ठ पुत्र तुकोजीराव होलकर के द्वितीय के शासन शासनकाल के बाद उनके ज्येष्ठ पुत्र शिवाजी राव होलकर अब शासक बनने वाले हैं। इन्होंने बहुत ज़्यादा निर्माण कार्य भोपाल में, सॉरी, इन्होंने अत्यधिक निर्माण कार्य जो है इंदौर में करवाए थे। साथ ही यदि हम बात करते हैं, सबसे पहले इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र पर विशेष योगदान दिया। इन्होंने यहाँ पर संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना करवाई, होलकर महाविद्यालय की स्थापना करवाई। साथ ही तुकोजीराव होलकर जो है, तुकोजीराव होलकर अस्पताल का निर्माण कराया। अभी बात की हमने, होलकर विश्वविद्यालय बनवाया। इन्होंने जय विलास महल का निर्माण कराया, जय विलास महल का निर्माण कराया। साथ ही यदि बात करते हैं लाल बाग पैलेस, जो वर्तमान पे इंदौर में देखते हैं आप, तो लाल बाग पैलेस का निर्माण भी इन्होंने कराया। इसके बाद जो है सुख विलास महल का निर्माण, साथ ही इन्होंने दरिया महल जो कि बड़वाह खरगोन में है, इसका निर्माण भी शिवराज शिवाजी राव होलकर ने करवाया था। तो संस्कृत महाविद्यालय, होलकर महाविद्यालय, तुकोजीराव अस्पताल, जयविलास महल, इसके बाद लालबाग पैलेस और यदि बात करें दरिया महल, सुख विलास महल, ये सारी चीज़ों का निर्माण इन्होंने करवाया था। इसके बाद शासक बनने वाले हैं तुकोजीराव होलकर तृतीय। तो तुकोजीराव होलकर तृतीय जब शासक बने तो इनने इन्होंने भी बहुत ज़्यादा निर्माण कार्य करवाए थे। यदि हम बात करते हैं इनके प्रमुख निर्माण कार्य की, तो इन्होंने सबसे पहले अहिल्या आश्रम का निर्माण कराया था। याद रखिएगा, अहिल्या आश्रम का निर्माण कराया। चंद्रावती नामक महिला विद्यालय भी स्थापित इन्होंने ही कराया था। साथ ही इन्होंने त्रिस्तरीय, तीन स्तरीय इन्होंने यहाँ पर न्यायालयों की स्थापना करवाई थी, यानी कि ग्राम, जिला और साथ ही आपका अधीनस्थ न्यायालय। ठीक है, याद रखिएगा तीन बनाए थे, ग्राम, जिला और अधीनस्थ न्यायालय। तीन न्यायालयों का निर्माण ये यहाँ पर करवाने वाले हैं। साथ ही यदि बात करते हैं, इन्होंने एक सेनेटोरियम का निर्माण भी करवाया था। वास्तव में जो आपका क्षय रोग क्षय रोग के लिए इन्होंने एक इंदौर में 1914 में सेनेटोरियम का निर्माण भी करवाया था।
अब अगले शासन पर बढ़ते हैं, यशवंतराव होलकर द्वितीय। ये जो है अंतिम शासक हुए होलकर वंश के। इनके शासन काल में यदि हम बात करते हैं, इन्होंने प्रमुख निर्माण कार्य कराए। सबसे पहले यशवंत सागर जलाशय का निर्माण इन्होंने करवाया था। साथ ही यदि बात करें आपका यशवंत राव चिकित्सालय जो वर्तमान पे एम वाई हॉस्पिटल के नाम से जाना जाता है, इसका निर्माण भी यशवंत राव होलकर द्वितीय ने ही कराया था। साथ ही यदि हम बात करें माणिक बाग महल का निर्माण भी इन्होंने करवाया था। साथ ही इन्होंने ट्रीटी ऑफ एक्सेशन पर साइन किया और 1950 1 जनवरी 1950 को इन्होंने विलय पत्र अर्थात ट्रीटी ऑफ एक्सेशन पर साइन किया। इसके पश्चात होलकर रियासत को भारतीय संघ में मिला लिया गया था। और आप सभी को पता है कि भारतीय संघ में मिलाने के पश्चात 1956 में यह क्या हुआ, आपके मध्य प्रदेश में आया। प्रारंभ में यदि देखा जाए तो इसे जो है रियासत के रूप में रखा गया था और फिर विलय किया गया और विलय के पश्चात जो है यह भारतीय संघ में मिलाया गया। यहाँ पर विलयन आंदोलन चलाया गया। साथ ही अब अगले टॉपिक पर हम बढ़ते हैं। यहाँ पर स्थापत्य कला की हम बात करते हैं कि सबसे पहले यहाँ पर हम बात बात करने वाले हैं राजवाड़ा की। राजवाड़ा कहाँ स्थित है? वर्तमान के इंदौर में स्थित है। यदि हम निर्माण की बात करते हैं तो मल्हार राव होलकर प्रथम, याद रखिएगा मल्हार राव होलकर इसका निर्माण कार्य करवाने वाले हैं। बाद में अपने जो तात्या जोग की बात की थी, जो मल्हार राव होलकर तृतीय के शासन काल में प्रधानमंत्री हुआ करते थे, उन्होंने उन्होंने इनका जो है जीर्ण उद्धार कराया था, यानी कि रेनोवेशन कराया था। साथ ही यदि बात की जाए इनकी जो वास्तुकला जो देखने मिलती है वह फ्रेंच, मराठा और मुगल तीनों शैलियों का यहाँ पे मिश्रण देखने मिलती है। साथ ही यहाँ जो दरबार हॉल है जहाँ पर जनता को न्याय दिया जाता था, साथ ही जनता से मुलाकात राजा किया करते थे, इनका जो दरबार महल है वो दरबार महल को गणेश हॉल के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, याद रखिएगा विद्यार्थियों कि इनके दरबार हॉल को गणेश हॉल के नाम से भी जाना जाता है। अब अगली बात कर लेते हैं हम लाल बाग पैलेस की। तो इस पर हम बात कर चुके हैं, महाराजा शिवरा शिवाजी राव होलकर ने इनका निर्माण कराया था। साथ ही यहाँ पर बहुत सारे चित्र हम देखते हैं, जो चित्र जो है वास्तव में देखेंगे हम कि ये चित्र चित्रकलाएं ग्रीक और रोमन जो है यह साहित्यिक यहाँ पर एक कलाकृतियां हमको देखने को मिलती हैं। चलिए विद्यार्थियों, इसके साथ ही आज का सेशन यही समाप्त होता है। बहुत सारे जो निर्माण कार्य है किस शासक ने करवाए थे उन पर हम चर्चा विशेष रूप से शासक के साथ में ही कर चुके हैं।
तो स्थापत्य कला में इंदौर जो आज यदि देखा जाए आगे है। साथ ही यदि हम बात करें टेक्सटाइल में जो इंदौर आगे है, उद्योग क्षेत्र में जो इंदौर या मालवा क्षेत्र आज आगे है, उस पर विशेष श्रेय देखा जाए तो किसको जाता है? होलकर वंश को जाता है कि उन्होंने टेक्सटाइल के लिए, उद्योग के लिए इंदौर में विशेष कार्य किए और वर्तमान पर भी यह अब जो है बहुत आगे देखने को मिल रहा है। चलिए विद्यार्थियों, आज इसके साथ ही हम सेशन को समाप्त करते हैं और कल मुलाकात होगी। कल के सेशन में एक नई रियासत हम पढ़ने वाले हैं, अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने वाले हैं। तो आज आपसे सभी से विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।